Hello everyone Welcome back to this channel क्या आपका दूसरा या तीसरा CESERIAN होने वाला है और आपको यह doubt है कि दूसरे CESERIAN में कट किस जगा लगता है जब due date pass आती है और यह plan होता है कि CESERIAN होगा किसी भी reason से हो सकता है कि आपका कुछ complication हो सकता है यह आपका first CESERIAN हुआ है इस वज़े से second cesarean हो रहा है, तो जो सबसे पहले जो doubt मन में आता है, डर मन में आता है कि दूसरी जगा पे cut कैसे लगेगा, कहां लगेगा, ऐसा तो नहीं है कि पेट पे या uterus पे multiple cut हो जाएंगे, तो यह सब आना बहुत नॉर्मल है, यह सब बाते माइन में, तो cesarean delivery में, जो first cesarean में, जो cut आता है, pubic line पे, second cesarean में, वहीं सेम जगा ही cut किया जाता है, यह doubt नॉर्मली सब के माइन में आता है, तो मैंने भी delivery से पहले, due date से 2-3 दिन पहले, जो आपका विजित होता है, मैंने पी अपने doctor से consult किया था कि cut दुबारा से कहां लगेगा, और जो stitches अग जो भी procedure रहता है उस time पे, तो दूसरा cesarean हो, जो तीसरा हो, चोथा हो, जितने भी cesarean हो, cut हर जगा उसी जगा पे ही लगता है, क्योंकि इसमें यह होता है कि सिर्फ ऊपर तो cut नहीं आना है, uterus पे भी cut आना है, तो uterus पे अगर multiple cut आएंगे, तो uterus वैसे भी weak होता जाता है हर एक cesarean के बाद uterus weak हो जाता है, क्योंकि obviously बात है, उस पे cut आया, stitches आया है, तो थोड़ी weakness तो उसमें आ ही जाती है, जैसे हमारी body में होता है कि operation से पहले, जैसे हमारी body की जितना वर्जी कर लो, वो पहले वली बात नहीं आती है, तो दूसरा तीसरा जितना भी cesarean होता है कट वहीं सेम जगा ही लगता है, इसलिए जैसे number of cesarean बढ़ते हैं, कि दूसरा या तीसरा है, तो जो recovery time में वो भी थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्योंकि सेम जगा कट है, तो जो skin है वहां की फ्रेश स्किन नहीं है, फ्रेश स्किन पर जब कट आता है, तो उसका हीलिंग ज होती है आपकी, तो जब दुबारा सुसी पर कट किया जाता है, फिर उसको से स्टिच किया जाता है, तो इसलिए recovery time थोड़ा सा हमारा increase हो जाता है, और delivery के time भी ऐसा होता है, कि अगर वहां scar tissue ज्यादा बन जाते हैं, या किसी को होता है, इसका रदेशन हो जाते हैं, कि उसक ज़िए काट करने का, बट जो कट किया जाता है, वो same scar के उपर ही किया जाता है, जहाँ आपके पहले कट था, और uterus पर भी same scar आता है, तो इसलिए भी जो doctor recommend करते हैं, कि जादा से जादा आपको 3 ceserian ही करवाने चाहिए, उस से जादा अगर आप मलला family planning अगर चाहतो कि कि सेशेरेनों का कट लगेगाया तो आभेसटी बाद रखी बढ़ivable जाते हैं कि जहानक जिए कट आता है यह जिए प्राइशन्षी तरह की प्लाइज जाता है तो इस वजह से भी यूट्रस पे अगर मल्टिपल कट हो गए या दूसरी डिलीवरी में दूसरी जगा कई कट किया जाएगा तो अगर थर्ट प्रेगनसी प्लैन करना चाहते हो तो उसमें भी कॉंपलिकेशन बढ़ जाते हैं क्योंकि प्लसेंट प्रीवे की चैनसे की यूट capitalist वीक कॉज़ाते हैं या योट्र रॉप्टर चैन्स हो जाते हो जाते हैं तो सिसेरें में कितना गैप वोना चाहिए यह स Самन刚 के नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है या नहीं हो सकती है या अगर आपकी कम टाइम में सीजेरियन के बाद फिर से प्रेगनेंसी हो गई है तो इस पर मैं डिटेल वीडियो आप मेरे चैनल पर जाके वह देख सकते हो और नीचे लाल बटन दबाके इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए ऐसी ही और वीडियो के लिए थाइचू वाचिव वाचिगू